बाद मैं ये कह सकता हूँ कि स्थिती नियंतरण में है और कोई भी घबराने वाली बात नहीं है जब लॉकडाउन में धील दी गई थी हमें ये उम्मीद थी कि थोड़े से केसेज में बढ़ोतरी होगी लॉकडाउन में धील देने के बाद थोड़ी बढ़ोतरी हुई है लेकिन चिन्ता की कोई बात नहीं है मुझे चिन्ता तब होगी जब दो बातें अगर होगी एक तो ये कि अगर मौत का आंकड़ा बहुत तेजी से अगर बढ़ने लगेगा जैसा मैं बार-बार कहता रहा कि हमें कोरोना अभी कोई आज या कल में जाने वाला नहीं है कोरोना तो रहेगा अगर कोरोना होता रहे और लोग ठीक हो कि अपने घर जाते रहें तो चिंता करने का कोई विशे नहीं है तो एक तो ये कि मौत नहीं होनी चाहिए ज्यादा मौत के आंकड़े को हम कोशिश करके सब को बचाप सकें सब मौत के आंकड़े को कम से कम रख सकें और दूसरा ये कि जो केसिस हो रहे हैं वो इतने गंभीर केस ना हों कि हमारा अस् इतने मरी जाने लग गए, इतने मरी जाने लग गए, कि हमारा इस्पताल बैट जाएंगे, हमारे मान लेजे बैट टैड़ नहीं मिलेंगे, औक्सीजन नहीं मिलेंगी अगर ऐसी इस स्थिती हो जाएगी, तब चिंता का विशे होगा। कल तक दिल्ली में 13,418 केस थे टोटल अभी तब पॉजिटिव केस 13,418 आए इन में से 6,540 ठीक हो गए और 6,617 अभी बिमार हैं तो लगबक जितने ठीक हुए उतनी बिमार हैं लगबक जितने ठीक हो गए और 6,540 अभी बिमार हैं मोटा मोटा 261 लोगों की मौत हो गई आपके सामने मैं रखना चाहता हूँ कि आज दिल्ली में अपने अस्पतालों का क्या स्टीटस है जो कोरोना से कोरोना के अस्पताल है कोरोना के जो सरकारी अस्पताल है उनमें 3,829 बेड हैं टोटल सरकारी अस्पतालों में 3,829 बेड हैं जिनमें 3,164 बेड्स में ऑक्सीजन एविलिबल हैं मैं बार-बार ऑक्सीजन इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि करोना की कोई दवाई नहीं है जिस पेशेंट को करोना हो जाता है उसको एक तो ऑक्सीजन की कमी हो जाती है और दूसरा उस ऑक्सीजन की कमी की वज़े से उसकी सांस से तेज हो जाती है respiration rate बढ़ जाता है तो उसको oxygen देनी पड़ती है oxygen सबसे critical है ऐसे patient के लिए corona के patient के लिए जो severe patient होते हैं corona के जो मामूली symptoms होते हैं उनको नहीं जो severe patient होते है corona के उनको oxygen देने की ज़रूर पड़ती है 3829 bed सरकारी system में है उन में से 3164 beds पे oxygen है 3829 में से केवल 1478 bed अभी occupied हैं मोटे मोटे तो और पे अगर मैं कहूं तो 4000 bed हैं जिस में से 1500 beds occupied हैं 5000 beds अभी खाली हैं सरकार में 1500 beds occupied है 5000 beds अभी खाली हैं सरकार के पास 200 ventilator हैं उन में से केवल 11 ventilator अभी यूज हो रहे हैं लगबग 240 ventilator खाली हैं आज से एक हफ़ता पहले जब lockdown में ढील दी गई थी तब क्या स्थिती थी और आज क्या स्थिती है 17 तारिक को lockdown में ढील दी गई थी उस दिन total patient दिल्ली में positive 9755 थे आज 13488 एक हफ़ते के अंदर patients बढ़ गए इसी के साथ साथ एक हफ़ते के अंदर धाई हजार लोग ठीक हो के घर चले गए साड़े तीन हजार बढ़ गए और धाई जार ठीक हो गए तो जैसे मैंने बदाया कि लोग ठीक भी साथ साथ होते जा रहे हैं बिमार हो रहे हैं लेकिन ठीक भी साथ साथ होते जा रहे हैं लेकिन इसकी इंट्रेस्टिंग चीज़ है साड़े तीन हजार patients पिछले तमिलाडू तो इन्हीं के अपने पार्टनर हैं केरिला आंधर परदेश आंधर परदेश और टेलन गाना दोनों इनके कभी हाँ कभी ना कभी इनके पार्टनर होते हैं कभी नहीं होते हैं पंजाब, पंजाब में अकालीदल भी इनके पार्टनर हैं, बिहार भी इनके पार्टनर हैं, पुड़ू चेरी आज दिली भी इसमें शामिल हो रहा है, तो इन सब विदानसभाओं ने प्रस्ताव पारित कर दिये कि यह कानून पास नहीं होना चाहिए, तो मेरी भी केंद्र सरकार से हाज जोड के विंती है कि इस पूरे NPR को और NRC को विड्रॉ किया जाए और किसी भी हालत में इसको लागू नहीं किया जाए तो मानिय मंत्री जी द्वारा जो प्रस्ताव रखा गया था उस प्रस्ताव का मैं पूरी तरह से समर्थिन करते हुआ अब स्री गोपाल रायजी मानिय शर्म मंत्री द्वारा नियम नब्दे के तहत प्रस्तुत संकल्प सदन के सामने है